हेलो, वेल्कम बैक वन मैं चैनल, तो जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में दिखाया था कि कैसे हम अपनी SSD या हाड़स या कुछ भी SSD के उपर हम कैसे CacheOS को एजिली इंस्टॉर कर सकते हैं एंड उसके नेक्स्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि कैसे हम कैसी में एजिली अपने गेम के रिलेटरी जो भी पैकेजिस हैं वो सिंपली वन क्लिक के अंदर इस्टॉर कर सकते हैं तो आज मैं इसको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि हमको कैसी मिलती है तो मैं आपको कांटर स्ट्राइक 2 का गेम प्ले दिखाऊंगा तो उससे पहले मैं आपको अपनी system की configuration और एक चीज बताना चाहता हूँ जैसे आप CacheOS बूट करें तो आपको ने आपके सामने यह window open होती हुए Cache Hello तो अगर आपके पास time है तो आप simply अपनी system के update चेक कर सकते हैं क्योंकि CacheOS वह है वह regular basis पे अप कोई भी जैसे कोई CacheOS अगर कोई नया version release करते हैं तो आप simply अपने system को update कर सकते हैं तो मैंने तो अपने सारे package अपडेट किये हुए है तो जैसे मैं अपने system को बूट करता हूं तो मैं अपने package देखना हूं क्या वह updated है कि नहीं है अगर कोई update package नहीं है उसका update आया हुआ है तो मैं उसको install कर लेता हूं तो मेरे system तो वह fully update है तो मैंने जो अपना steam है वह भी open किया हुआ है तो यह है मेरा steam और मैं आपको steam की जो मैंने 2-3 configuration की हूई है वह मैं आपको दिखाना चाहता हूं आप settings पे जाएंगे और जो downloads के अंदर मैंने जो है shader precaching को enable किया हूँ है दूनों checkboxes को तो अगर आपके यह disabled है तो आपने यह दूनों checkboxes को enable कर लेना है और इसके इलाभा मैंने proton की layer को enable किया हूँ है और यहां से मैंने proton hotfix को select किया हूँ है version और यह थे मेरे steam के steam की configuration जो मैंने steam इंस्टॉल करने के बाद की है और उसके बाद मैंने गेम में जाएंगे अपनी counter strike और यहां पर एक right side पर settings का icon है इसके बाद properties पर जाएंगे settings पर क्लिक करने के बाद और general के अंदर मैंने launch option के अंदर यह दे दिये ताकि जो मेरी game को है वो highest priority मिले तो इससे हमारी game की थोड़ी performance अच्छी हो जाएगी तो यह थे तीन changes जो मैंने अपने मतलब अपने steam application में की हैं तो मैं जो है अब जो जैसे मैं जो स्क्राइब कर रहा हूं वो OBS से कर रहा हूं तो जब मैं OBS के साथ अपनी gameplay record करता हूं वो काफी lag मारता है मेरे को 10-15 fps मिलते हैं तो मैं जो है अपने mobile से record करूंगा और आपको वहां से frame rates को स्वरा जूम rate आ रहे हैं तो अगर मैं आपको verbally idea दूँ तो वो frame rate approximate 70 से लेके 140 के अंदर-अंदर रहते हैं मतलब 100 तो average रहते ही हैं तो मैं अब अपने system अपने mobile के camera पर switch करता हूं और आपको Counter-Strike का gameplay दिखाता हूं कैसा मिल रहा है तो अगर आप चाहते हैं कि इस channel के उपर हम gaming के live stream करें ताकि हमरे Linux community और grow हो तो प्लीज नीजे comment में mention करें तो हम weekends के उपर live stream plan करेंगे अपने channel के उपर कि यह चैंयतं आप्वार आपके का ईुझाताmons का PKB CE इल बड़ाय vosतो Θष खके को सबक्के का और क्पके उपरी weạn contenu से और में बार आपके को के बार आपके झाल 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 कर झाल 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 झाल